Hello student, my name is Shweta from Green Park Senior Secondary School. जैसे कि हमने पिछले वीडियो में आपको हिंदी ग्रामर में टीसी की एप्लीकेशन समझाई थी, आज हम आपको हिंदी ग्रामर में लेसन फोर में सर्वनाम समझाएंगे। इसको स्टार्ट करते हैं हम। सर्वनाम, जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जिन शब्दों का मतलब संज्ञा के स्थान पर, मतलब किसी व्यक्ति का नाम या वस्तु का नाम स्थान के नाम पर किया जाता है, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि मैं, तुम, यह, वे, उसका, मेरा आदि। निम्नलिखित वाक्य को ध्यान से पढ़िए। पहला है, गोपाल एक अच्छा लड़का है। सेकंड है, गोपाल प्रतिदिन घूमने जाता है। गोपाल प्रतिदिन नहाता है। गोपाल विद्यालय जाता है। इन शब्दों को जैसे दोबारा बार बार दोहराया जा रहा है, वो कौन से शब्द है? गोपाल, गोपाल। गोपाल अच्छा लड़का है, गोपाल प्रतिदिन घूमने जाता है, गोपाल प्रतिदिन नहाता है, गोपाल विद्यालय जाता है। इस गोपाल को बार बार दोहराया जा रहा है, इसलिए पढ़ने में अच्छा भी नहीं लगता। जब हम एक ही नाम को चार बार दोहराते हैं या बार बार दोहराया जाता है तो वो हमें अच्छा नहीं प्रतीत होता। इसमें देखिए, जैसे कि नीचे देखिए आप, गोपाल एक अच्छा लड़का है, तो गोपाल न मानकर अपन उसको ये कह सकते हैं कि वह अच्छा लड़का है, वह प्रतिदिन घूमने जाता है, वह प्रतिदिन नहाता है और वह विद्यालय जाता है। तो उसमें एक बार एक बच्चे का नाम आ गया, उसके बाद में उसको वह से मतलब सर्वनाम से संबोधित किया जा रहा है। जैसे कि एक बार बता दिया कि गोपाल एक अच्छा लड़का है, तो अब जो उसके बारे में बताया जाएगा वो उस गोपाल के बारे में ही बताया जाएगा। तो इसलिए उसको नाम को बार बार दोहराने से बढ़िया है कि सर्वनाम चीज़ की उसकी विशेषता बता दे। जैसे कि गोपाल की जगह वह, वो, तुम, यह, उसका, मेरा, इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है कि जिससे कि उनका नाम को बार बार नहीं दोहराया जाता है। गोपाल एक संज्ञा है, गोपाल एक संज्ञा है क्योंकि वस्तु व्यक्ति का नाम आ गया। इसके स्थान पर वह शब्द का प्रयोग किया गया है क्योंकि वह सर्वनाम है, इसलिए उस व्यक्ति मतलब इसलिए कहा गया है कि जिस शब्दों से संज्ञा प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है वह सर्वनाम होता है। जिस स्थान पर संज्ञा के संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम जाता कहते हैं। जैसे कि आप लिखा बताया गया है, जैसे कि गोपाल संज्ञा है और उसके स्थान पर प्रयोग किए जाने वाला सर्वनाम है। सर्वनाम के प्रकार, सर्वनाम के सात प्रकार होते हैं। पहला प्रकार है पुरुषवाचक, दूसरा है निश्चयवाचक, तीसरा है अनिश्चयवाचक, चौथा है संबंधवाचक, पांचवा है प्रश्नवाचक, छठा है निजवाचक और नेक्स्ट लास्ट है संकेतवाचक। इसको एक एक क्रम से हम समझेंगे और रीड करेंगे। आज तक का हमारा आपका वीडियो ओनली सर्वनाम की परिभाषा और सर्वनाम तक के प्रकार। तो आज का आपका होम टास्क यही है कि सर्वनाम की परिभाषा लिखनी है आपको और सर्वनाम के प्रकार लिखने हैं। और साथ के साथ अब तक के जितने भी एप्लीकेशन हमने कराई है, दो एप्लीकेशन करवा चुके हैं और अब तक के थर्ड लेसन कंप्लीट करवा चुके हैं हम ग्रामर का, तो इनको कंप्लीट करना है और साथ के साथ इनको लर्न भी करना है। Thank you.